नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आपको पता है कि बीजेपी जेडीयू में घमासान चल रहा है, कभी नागरिकता कानून, नागरिकता संशोधन कानून को लेकर, तो कभी एनआरसी को लेकर, तो कभी मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर। तो अब बीजेपी के नेता संजय पासवान ने मुख्यमंत्री की कुर्सी पर दावा ठोक दिया है। उनका कहना है कि जनता की आकांक्षा है कि बिहार के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बीजेपी का नेता बैठे।
देखिए, एक बात बिल्कुल साफ है, अमित शाह जी ने पिछले तीन चार महीने में दो बार इस बात को दोहराया कि नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में एनडीए बिहार में चुनाव लड़ेगा। ये बात रामविलास पासवान जी ने कई अवसरों पर कही। हमारी पार्टी की ओर से भी नीतीश कुमार जी और पार्टी के कई नेताओं ने बिहार में गठबंधन को लेकर के जो जनता की जो अपेक्षाएं हैं और जो हमारे नेता की जो स्वीकार्यता है उसको लेकर हम लोगों ने बार बार कहा है कि 2019 की जो शानदार कामयाबी है नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में लोकसभा में उनचालीस सीटें हम लोगों ने जीते और अब उस कामयाबी को दोहराने की ओर हम बढ़ रहे हैं। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के जिन कुछ नेताओं के बयान आते हैं, संजय पासवान है, इक्के दुक्के और भी नेता हैं, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए चिंता का विषय होना चाहिए। हमारे लिए चिंता का विषय इसलिए नहीं है कि जब इस सवाल को लेकर के अमित शाह जी का स्टैंड साफ है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सहमति है और गठबंधन में शामिल लोजपा और जदयू को कोई कठिनाई नहीं है, तो इक्के दुक्के असहमत नेताओं के बयान का कोई औचित्य नहीं है। लेकिन भ्रम बढ़े, इसको दूर करने के लिए भारतीय जनता पार्टी को संजय पासवान के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए।
नहीं, आपको नहीं लगता कि भ्रम बढ़ेगा कार्यकर्ताओं के बीच? आज तो नेता मांग कर रहे हैं, कल कार्यकर्ता मांग शुरू कर सकते हैं।
इतना बड़ा इतना बड़ा कर संजय पासवान जी का नहीं है कि अमित शाह जी कोई बात कहें और वो उसकी धार को कुंद करने का काम संजय पासवान जी का कोई बयान कर दे, लेकिन ये अनुशासनहीनता है। भारतीय जनता पार्टी को इसका संज्ञान लेना चाहिए और उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए।
बीजेपी एक अनुशासित पार्टी है, आपको लगता है कि बीजेपी में कोई नेता अपने मन से इस तरह का बड़ा बयान दे देगा?
मैंने कहा ये पूरी तरह से उनकी पार्टी का मसला है। उनकी पार्टी में ऐसे बयानों के लिए वो क्या मानक तय करते हैं, ये उनको फैसला लेना है। उनके अगर दल का कोई मसला है तो मैं नहीं समझता हूं कि इसमें हमारी कोई भूमिका है, लेकिन तीन दलों के गठबंधन को लेकर तीनों दल के नेताओं में सहमति है, नेतृत्वकर्ता के रूप में नीतीश कुमार जी के नाम पर सहमति है, तो फिर ऐसे लोगों के बयान का क्या अर्थ?
लेकिन माना तो लेकिन नहीं, अर्थ है, माना यह जा रहा है कि जिस तरह से प्रशांत किशोर ने सीटों के बंटवारे का फार्मूला दिया, उसके बाद बीजेपी के नेताओं ने हमला किया जेडीयू पर। अब बीजेपी के नेता दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं सीटों के बंटवारे को लेकर नीतीश कुमार पर।
देखिए, एक बात बिल्कुल साफ है, गठबंधन में 2019 के लोकसभा चुनाव के पहले भी इस तरह की कई आशंकाएं थी, उसका निराकरण हमारे नेतृत्व ने किया, तीनों दलों का नेतृत्व सुलझा हुआ है और हम आश्वस्त हैं कहीं कोई कठिनाई नहीं होगी। तीनों दल मिलकर के तय करेंगे किसके हिस्से में कितनी सीटें जाएंगी, कौन किस सीट पर लड़ेगा।
जेडीयू बड़ी भाई की भूमिका में रहेगा पहले की तरह,
बड़े भाई छोटे भाई का सवाल क्या, नीतीश कुमार जी का चेहरा है और हम जमकर लड़ेंगे, मजबूती से लड़ेंगे और शानदार जीत दर्ज करेंगे।
ज्यादा सीटों पर लड़ेंगे हमेशा की तरह।
देखिए, ये सवाल अभी प्रीमैच्योर है कि इन सवालों का जवाब दिया जाए।
मतलब मतलब बराबर ही बराबर बराबर सीटों पर लड़ सकते नहीं, बराबर बराबर सीटों पर भी लड़ सकती है क्या जेडीयू?
जब तीनों दलों का नेतृत्व तय करेगा आपको जानकारी मिल जाएगी। पार्टी प्रवक्ता पार्टी प्रवक्ता की भूमिका है नेतृत्व के द्वारा लिए गए फैसलों की जानकारी आपको देना,
अच्छा,
तो समय आएगा आपको जानकारी मिल जाएगी।
अब संजय पासवान कह रहे हैं कि काम चलाऊं मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, और उन्होंने कह दिया है कि आरजेडी के नेता लालू यादव आस्था के प्रतीक हैं, तेजस्वी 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 यादव व्यवस्था के प्रतीक हैं।
उनकी कोई न हैसियत है न उनकी कोई मिसाल है।
नहीं,
देखिए, तेजस्वी यादव का अब देखिए ना, एक आंदोलन की शुरुआत करने वाले हैं और कई भूमिगत हो गए, ना उनके नेता को मालूम है ना उनके कार्यकर्ता को मालूम है। राहुल गांधी जी के एक संक्षिप्त संस्करण तेजस्वी जी भी हैं। तो हम लोगों को बहुत चिंता राजद की नहीं है। राजद का जिस तरीके से पतन हो रहा है उसमें अलग से कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है, कोई साख नहीं है, कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। और जब बिहार के पंद्रह वर्षों के शासन की जब भी चर्चा होती है तो वो बैकफुट पर दिखते हैं।
आपको चिंता बीजेपी से करनी चाहिए।
मुझे लगता है हम सब जनता के आशीर्वाद की प्रत्याशा में काम करते हैं। जनता ने बार बार नीतीश कुमार जी के करिश्माई छवि पर भरोसा किया है और 2020 में एक बार फिर उनका आशीर्वाद मिलेगा, इसलिए कि जनता की अदालत सर्वोपरि है और जनता जो तय करती है वही होता है।
तो आपने सुन लिया, अब जेडीयू के नेता सीधा सीधा जवाब देने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि बीजेपी के नेता इस तरह से अपने मन से इतना बड़ा बयान देंगे ऐसा लगता नहीं है। तो जो राजनीतिक पंडित हैं या राजनीति के जो जानकार हैं, उनका मानना है कि बीजेपी नीतीश कुमार को दबाव में लेने की कोशिश कर रही है। आपको इनका दावा सही लगे तो इस वीडियो को खूब शेयर करिए दोस्तों के साथ। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, इसे बनाए रखिए।